ये भी कितना अच्छे से विजिबल हो रहा होगा, आप लोग देख रहे होंगे। मोटर ऑन का सिग्नल भी यहाँ पे दिख रहा है, टाइमिंग भी दिख रही है। फिर भी इस गाड़ी को कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है स्पीड को अचीव करने में, और ये नब्बे किलोमीटर पहुंच जा रही है बहुत ही आराम से। चलो दोस्तों, welcome back to the K S C vlogs, welcome back to the channel. आज बहुत ही बढ़िया स्कूटर आपके लिए लेके आया है जो कि है ईवी, और ये आती है ather की तरफ से फोर फिफ्टी एस। और ये स्कूटर क्यों लेके आया हूँ, इसका रिव्यू क्यों लेके आ रहा हूँ, क्योंकि बहुत ही बढ़िया ऑफर्स के साथ अब ather की ये गाड़ी आपको मिलने वाली है। तो ather ने यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड डिक्रीज कर दिए हैं इस स्कूटर में। अब बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटेटिव प्राइस हो गया अगर मैं पेट्रोल से कंपेयर करूँ। इसका जो प्राइस निकल के आ रहा है लखनऊ का एक showroom one lakh nine thousand nine hundred and ninety nine only. तो इतना आपको देना है और इसको घर लेके जाना है। तो भाई ईवी मार्केट की बात करूं तो आप लोग को लग रहा होगा ईवी बहुत महंगी है, नहीं ले पाएंगे, पेट्रोल सब लोग प्रीफर कर रहे हैं। बट अब जो इसका प्राइस है वो बहुत कॉम्पिटेटिव हो गया, एकदम पेट्रोल प्राइसिंग में आ गया है। और सबसे अच्छी बात है इसकी जो रनिंग कॉस्ट है बहुत कम है। अगर मैं बात करूँ एक किलोमीटर की तो चालीस पैसे आपको देने पड़ेंगे, लेकिन अगर मैं पेट्रोल की बात करूँ वहाँ पे आपको तीन रुपये पर किलोमीटर देने पड़ेंगे। तो अगर मैं इसको ट्वेंटी थाउजेंड किलोमीटर चला लेता हूँ तो आप लोग कॉस्ट निकाल सकते हो, ठीक है। तो आपको पता चल जाएगा एक ही साल में, मुझे लगता है एक दो साल में ही आप इसका प्राइस निकाल लोगे। चलिए अब बात करते हैं इसके एडवांटेज के बारे में। इस गाड़ी में आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, तो सबसे पहले हम इसकी रिलायबिलिटी के बारे में जान लेते हैं। ये जो गाड़ी है ना, बहुत ही मजबूत गाड़ी है। जैसे कि आपने देखा होगा बहुत सारी इलेक्ट्रिक स्कूटर्स में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो रही है, मुझे ather में कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली। इसका चार्जिंग भी बहुत ही बढ़िया आपको देखने को मिलता है। इवन इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी बहुत अच्छी है। शॉकर्स दिखाता हूँ सबसे पहले मैं, यहाँ पे आपको डबल शॉकर्स देखने को मिलते हैं, जिससे पता चल जाता है कि हाँ गाड़ी बहुत ज़्यादा मजबूत है। आप गड्ढे वड्ढे में भी आप चलाओगे ना तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। आप देख सकते हो ये ऑफ रोड में मैं चला के आया हूँ और गाड़ी ने एकदम बढ़िया परफॉर्मेंस दिया है दो लोग को बैठा करके। चलिए बात करते हैं ये कितनी बढ़िया ग्रिप देती है अगर आप चलाते हो इस गाड़ी को। तो टायर आप देख सकते हो यहाँ पे इन लोगों ने एम आर एफ के टायर यूज़ किए हैं और इसकी ग्रिप देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया ग्रिप के साथ ये गाड़ी आती है। एंड नाइन्टी सेक्शन के टायर आपको देखने को मिलते हैं। चौड़ाई जो है इसकी नाइन्टी सेक्शन है। ट्वेल्व इंच के एलॉय हैं जो कि आपकी राइड क्वालिटी और ज़्यादा अच्छी करती है, बम्प्स को और ज़्यादा एब्जॉर्ब करती है। चलिए अब बात करते हैं इसके सेफ्टी की। सेफ्टी के लिए ather ने यहाँ पे डुअल डिस्क आपको दिया है। यहाँ पे देख सकते हो पेटल डिस्क है, पेटल डिस्क की वजह से हीट की ज़्यादा इशू नहीं होती है। एंड बाइब्रे के कैलिपर्स यहाँ देखने को आपको मिलते हैं, जो कि भाई एकदम प्रीमियम बाइक्स में आजकल स्कूटर्स में आपको नहीं देखने को मिलते हैं, बाइक्स में ही आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन ather ने ये चीज़ आपको स्कूटर में दी है। पीछे भी आपका जो डिस्क ब्रेक है वो आपको पेटल डिस्क देखने को मिलता है और यहाँ पे भी बाइब्रे के कैलिपर यूज़ किए गए हैं। तो भाई ब्रेकिंग तो एक नंबर है, क्योंकि मैं इसको चला रहा हूँ दो दिन से और दो दिन में मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है ना एक नंबर रहा है। बहुत ही मज़ा आई है, बहुत ही फन राइडिंग बाइक है।
स्कूटर है, वैसे बाइक भी बोलते हैं बहुत लोग, ईवी बाइक, तो बाइक निकल जाता है मुँह से। तो फन राइडिंग स्कूटर है, आप इसको लो और बस अपने सिटी में घूमो, जो लेना है लो भाई। अच्छा माइलेज देती है आपको। अगर मैं इस स्कूटर की बात करूं तो इसका ट्रू रेंज जो है वो वो नब्बे किलोमीटर है।
इको मोड में एंड I D C range है एक सौ पंद्रह किलोमीटर।
मेरे हिसाब से सिटी राइडिंग के लिए नब्बे किलोमीटर सफिशिएंट होता है लखनऊ जैसे शहर के लिए, तो भाई बढ़िया है एकदम, ठीक है। चलिए एक एडवांटेज की और बात करता हूँ। इसका जो फास्ट चार्जिंग नेटवर्क है ना बहुत बड़ा है और अठारह सौ प्लस फास्ट चार्जिंग आपको देखने को मिलेगा। अब परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ, थ्रॉटल रिस्पॉन्स है ना भाई, मुझे एक नंबर देखने को मिलता है। जब भी मैं इस गाड़ी को चलाता हूँ तो थोड़ा फील आता है कि भाई सुपर बाइक में जो रिस्पॉन्स होता है ना, क्विक रिस्पॉन्स, वो आपको देखने को मिलता है। चलिए मैं दिखाता हूँ एक बार। तो इस गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए हमको ब्रेक दबा करके एक बटन दबाना होता है, गाड़ी स्टार्ट एकदम साइलेंट, ठीक है। अब आप इसका थ्रॉटल रिस्पॉन्स देखिएगा, ये देखिए, ये देखिए, बहुत ही बढ़िया थ्रॉटल रिस्पॉन्स देखने को मिलता है इस गाड़ी में। ये देखिए भाई, पावर तो एक नंबर है ये। मुझे यार इसकी ब्रेकिंग और इसका थ्रॉटल रिस्पॉन्स और इसकी जो पावर है बहुत ही बढ़िया देखने को मिली है। इसकी जो टॉप स्पीड आपको मिलेगी नब्बे किलोमीटर मिलती है और मेरे को नहीं लगता कोई पेट्रोल स्कूटर इतनी तेज़ भागती भी है, क्योंकि मैं इसको दो लोग को बैठा के चला रहा हूँ ना, तो इसमें ये फील नहीं हो रहा कि भाई भारी बैठ गए तो ये गाड़ी आगे बढ़ रही है नहीं बढ़ रही है। भाई एक नंबर भागती है ये। चलिए अब मैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करता हूँ। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आप देख सकते हो, seven inch deep view display आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो अगर देख सकते हो बहुत ही कड़क धूप है और इस कड़क धूप में भी ये बहुत ही अच्छा विजिबल हो रही है और मेरे को हर एक चीज़ डिटेल में दिख रही है। यहाँ पे आप देख सकते हो ओडो दिखा रहा है, यहाँ पे आपका टाइम दिख जाता है, ये रहा आपका स्पीडोमीटर, यहाँ पे आपको बैटरी लेवल्स दिख जाते हैं, यहाँ पे सॉफ्टवेयर वर्जन आपको दिख जाता है और कुछ मोड्स भी हैं। तो ये अभी डेमो बाइक है तो लॉक है, तो हमको डेमो बाइक मिली थी तो हमने कहा क्यों ना वीडियो बनाया जाए। एंड इसमें कुछ फीचर्स हैं ना जो आपको कार में देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहला जो सबसे बढ़िया फीचर मुझे इस गाड़ी में देखने को मिलता है वो है ऑटो होल्ड। तो ऑटो होल्ड करता क्या है, जब आप किसी फ्लाईओवर में ट्रैफिक में रुक गए हो या मान लीजिए आप पहाड़ में चला रहे हो इस गाड़ी को, बहुत ही ज़्यादा स्लोप है एंड अगर ये गाड़ी आपकी ट्रैफिक में फंस जाती है तो आप ब्रेक लगाते हो, दिक्कत होती है, बार बार ब्रेक लगाने की ज़रूरत पड़ती है। तो आपको ब्रेक लगाने की ज़रूरत नहीं है, जैसे ही ये सेंस कर लेता है हिल पे, वो तुरंत ऑटोमेटिक खुद ही ब्रेक लगा देता है। तो ये बहुत ही अच्छा मुझे फीचर देखने को मिला। आपने कार में यूजुअली देखा होगा ये फीचर, हर कार में ये देखने को मिल जाता है। एंड एक और बढ़िया फीचर यहाँ पे देखने को मिलता है जो कार में मिलता है, इसमें ऑटो कट इंडिकेटर है, मतलब इंडिकेटर लगाओ बस जैसे ही गाड़ी सीधी होगी अपने आप इंडिकेटर बंद हो जाएंगे। तो ये बहुत ही बढ़िया फीचर मुझे लगा है। तो ये सारे फीचर्स बहुत ही बढ़िया देखने को मिलते हैं। सबसे मेन एडवांटेज की बात करूंगा इस स्कूटर की, इस स्कूटर के जो सबसे मतलब की फीचर बोलूंगा, जो एडवांटेज है वो है इसका मोटर। वो क्यों है अब मैं बताता हूँ। एक बार यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ आपको दिखेगा टायर है, लेकिन यहाँ कोई भी मोटर नहीं लगा हुआ है टायर पे।
अब इस साइड अगर हम आते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे यहाँ पे आपको बेल्ट ड्राइव देखने को मिलती है, जिसकी मेंटेनेंस जो है ना बहुत ही लो होती है, लो कॉस्ट मेंटेनेंस होती है बेल्ट ड्राइव की। एंड आप देख सकते हो इस पे जो मोटर यूज़ किया है वो इनने यूज़ किया है फ्रेम मोटर, जो कि इंस्टॉल्ड है सेंटर में, जिसकी वजह से इस गाड़ी को बेटर एक्सेलरेशन प्रोवाइड करती है और बहुत ही निम्बल आपकी राइडिंग हो जाती है, क्वालिटी कंफर्ट मतलब हर चीज़ मामले में ये एक नंबर हो जाती है। अब मैं बात करता हूँ हब मोटर की, तो जितने भी इसके कॉम्पिटेटिव स्कूटर्स हैं ना, पेट्रोल की बात करूँ या अनदर ईवीज़ की बात करूँ, वो हब मोटर को यूज़ करते हैं जो यहाँ पे इंस्टॉल होता है। अगर आपने गाड़ियाँ देखी होंगी स्कूटर्स, अदर स्कूटर्स जितनी भी हैं कॉम्पिटेटिव, वो यहाँ पे मोटर लगा के देते हैं टायर के साथ में। उसमें इशू क्या होता है ना, उसका एक्सेलरेशन इतना अच्छा नहीं होता है, वेट डिस्ट्रीब्यूशन एक साइड में ज़्यादा होता है, तो उतनी ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होती है। कभी भी आप वो चलाओगे तो आपको लगेगा एक साइड भाग रही है या मतलब थोड़ा सा हैवी लगती है। और सबसे मेन चीज़, जब भी वो गाड़ी पंचर होती है ना, तो भाई जितने भी पंचर वाले होते हैं ना वो झिझकते हैं भाई कि हम वो टायर नहीं खोलेंगे, है ना, मना कर देंगे। तो आपको उस गाड़ी को सर्विस सेंटर ही लेके जाना पड़ेगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा आपको हेडेक देता है। तो यहाँ पे तीन चीज़ आपको मिलती है, एक तो लो मेंटेनेंस, आपको पंचर बनवाने में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, एक्सेलरेशन तो आपको बहुत ही अच्छा मिलने वाला है। तो हब मोटर के मुकाबले फ्रेम मोटर बहुत ही बढ़िया है। एक सौ आठ किलोग्राम्स की ये स्कूटर है जो आपको सिटी में चलाने में मज़ेदार हो जाएगी। तो देख सकते हो स्टैंड कुछ इस तरीके का है, सीट हाइट बहुत ज़्यादा नहीं है। अब एक बात करते हैं जो कि हर एक इंसान को जानना है, ये गाड़ी कितनी चलेगी, है ना, बैटरी ख़राब हो जाएगी। तो भाई मैं एक बात बता दूं आपको, प्रूवन एक्सपीरियंस है ather का, पाँच साल से ज़्यादा हो चुके हैं और अभी भी ये जो स्कूटर है पाँच साल बाद सेवेंटी परसेंट परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर रही है, पाँच साल के बाद भी। और सबसे अच्छी चीज़ है इसमें आपको पाँच साल की वारंटी देखने को मिलेगी। तो भाई क्या कहते हो, ये स्कूटर बढ़िया है कि नहीं है एक ईवी के मामले में? मेरे हिसाब से ये गाड़ी जो है ना आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के लिए ना बहुत ही बढ़िया एक साथी होने वाली है, क्योंकि ये जो स्कूटर है आपको पाँच साल की वारंटी देती है, कंफर्ट राइडिंग देती है, मजबूत बिल्ड क्वालिटी है, ठीक है। फ्रेम मोटर में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, क्योंकि भाई हब मोटर में बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस करना पड़ता है। लो मेंटेनेंस मोटर आपको यहाँ देखने को मिलता है, हायर एक्सेलरेशन गाड़ी देखने को मिलती है, एक फन राइडिंग आपको माहौल मिलता है इस गाड़ी के साथ में। तो मेरे हिसाब से यार ये एक नंबर गाड़ी है आपके लिए। तो फिलहाल अभी इसको हम चलाएंगे और आपको दिखाएंगे कि गाड़ी चलने में कैसी है, क्योंकि बिना चलाए ना आपको मैं इसका परफॉर्मेंस दिखा नहीं सकता और इसके बारे में बता नहीं सकता। ये वॉक अराउंड रिव्यू तो कर दिया, अब चलाते हैं और मिलते हैं सीधे गोप्रो वाले कैमरे में। तो देख सकते हैं हेलमेट में आ चुके हैं और अब इसको गाड़ी को चलाते हैं। भाई चलाने से पहले एक चीज़ बता दूं, इसकी जो आपको ट्रू रेंज देखने को मिलेगी ना नब्बे किलोमीटर्स की देखने को मिलेगी, और इसकी परफॉर्मेंस भाई बहुत ही बढ़िया है। फ्रेम मोटर के फ़ायदे कुछ अलग ही होते हैं और लो मेंटेनेंस भी होते हैं। देख सकते हैं, ये देखिए पावर देखिए आप इसकी, ओ भाई साहब, और सबसे अच्छी चीज़ है ना, मुझे डर नहीं लगता, इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है, शॉकर्स की बिल्ड क्वालिटी है, बहुत ही बढ़िया है। एंड इसके जो मोटर है ना वो सेंटर में अलाइन होता है, जिसकी वजह से इस गाड़ी का जो वेट डिस्ट्रीब्यूशन है बहुत ही बढ़िया हो जाता है और बहुत कंफर्टेबल आप राइड इसको कर सकते हो, ज़्यादा डिसबैलेंस नहीं होती है। इसकी बैटरी जो है वो भी सेंटर में अलाइन है, एल्यूमिनियम केज में इसकी बैटरी रखी हुई है, जिसकी वजह से गाड़ी का जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है बहुत ही बढ़िया देखने को मिलता है, आप देख सकते हैं। और सबसे अच्छी चीज़ क्या है ना यार, ईवी जो है ना बहुत साइलेंट होती है, और साइलेंट की वजह से ना पता ही नहीं चलता आप कुछ गाड़ी चला रहे हो कि नहीं चला रहे हो। लेकिन फ्रेम मोटर में एक साउंड आती है, वो आप अभी सुन रहे होगे, ये वाली, जो कि मुझे बहुत ही बढ़िया लगती है, फ्यूचरिस्टिक साउंड लगती है। एंड देख सकते हो मैं अभी इसको ऑफ रोड पे चला रहा हूँ, लेकिन इसकी परफॉर्मेंस ना एकदम बढ़िया है और ब्रेकिंग भी एक नंबर देखने को मिल जाती है आपको, क्योंकि इसमें लगे हैं डुअल डिस्क। एंड इसकी जो टॉप स्पीड है वो नब्बे किलोमीटर्स की आपको देखने को मिलेगी, जो कि बहुत ही कम टाइमिंग पे अचीव कर लेती है ये। और मुझे नहीं लगता कोई पेट्रोल स्कूटर इतनी जल्दी अचीव करती है नब्बे किलोमीटर्स। आप देख सकते हैं मैंने फुल थ्रॉटल खींचा हुआ है, ये भी कितना अच्छे से विजिबल हो रहा होगा, आप लोग देख रहे होंगे। मोटर ऑन का सिग्नल भी यहाँ पे दिख रहा है, टाइमिंग भी दिख रही है। देख सकते हो अस्सी किलोमीटर्स में चल चुका हूँ, मेरा वेट पचानवे के जी है, फिर भी इस गाड़ी को कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है स्पीड को अचीव करने में, और ये नब्बे किलोमीटर पहुँच जा रही है बहुत ही आराम से। अगर मैं पेट्रोल स्कूटर की बात करूं, उसको इतना स्पीड को अचीव करने में थोड़े से वांदे हो जाते हैं, लेकिन इसमें ऐसा कोई भी फील नहीं हो रहा है। और देख सकते हो कितनी इजीली मैं मोड़ लेता हूं इस गाड़ी को, क्योंकि इसका जो वेट डिस्ट्रीब्यूशन है एक ही जगह पे है, सेंटर में, आगे आगे फिफ्टी फिफ्टी परसेंट को डिस्ट्रीब्यूट किया है, तो मुझे मोड़ने मोड़ने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। पेट्रोल स्कूटर हब मोटर्स में क्या दिक्कत आती है, जब हब मोटर एक साइड वेट दे देता है अपने मोटर का, तो जब हम लेफ्ट साइड में मोड़ते हैं तो वो ज़्यादा झुकाव हो जाता है उसका, तो ये थोड़ा सा डिसएडवांटेज आपको हब मोटर में देखने को मिलेगा। लो कॉस्ट मेंटेनेंस है फ्रेम मोटर का, तो ये डिसएडवांटेज आपको हब मोटर में देखने को मिलेगा। अब आपके ऊपर है भाई उस गाड़ी को लेना है नहीं लेना है, क्योंकि भाई पंचर होगी ना तो आपको बहुत सफ़र करना पड़ जाएगा। और इसकी जो है आप आराम से पंचर बना सकते हो किसी भी पंचर शॉप में। तो भाई ये चीज़ देखने को मिलती है। पाँच साल की वारंटी भी है भाई, क्या चाहिए भाई, मुझे नहीं लगता कि कुछ और की ज़रूरत है। और सिटी में चलाने के लिए परफेक्ट है, नब्बे किलोमीटर्स कम नहीं होते हैं। साइड मिरर की बात करूं अगर मैं इसके, तो साइड मिरर भी बहुत अच्छा देखने को यहाँ पे मिलता है और विजिबिलिटी भी अच्छी है। और वाइब्रेशन की बात करूँ, वाइब्रेशन तो मतलब नील है, मतलब मुझे नहीं वाइब्रेशन को दिख रहा है इसके साइड स्क्रीन में।
ओ भाई साहब, एक सौ आठ केजी की ये गाड़ी है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? होप करता हूँ ये वीडियो देख के आपको थोड़ी सी हेल्प मिली होगी इस गाड़ी को खरीदने में। अगर आप कंफ्यूज हैं कि कौन सी ईवी लूँ, इसकी चाबी कुछ इस तरीके की है, तो मेरे हिसाब से परफेक्ट स्कूटर है आपकी डेली लाइफ के लिए। अगर आप ये गाड़ी लेना चाहते हो तो इजीली आप जाके बुक कर सकते हो, किसी भी सर्विस सेंटर में टेस्ट राइड ले सकते हो गाड़ी की। टेस्ट राइड जरूर लीजिएगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ पहले आप एक्सपीरियंस करें गाड़ी को तभी बाइक करें। तो one lakh nine thousand nine hundred ninety nine बहुत बिग डील नहीं है, रोज़ के लिए ये गाड़ी आपके लिए परफेक्ट रहेगी। तो ये वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Till then ride safe, stay safe, helmet हमेशा पहन के राइड करिए, मस्त रहिए, सेफ रहिए, बाय बाय। तो one lakh nine thousand nine hundred ninety nine बहुत बिग डील नहीं है, रोज़ के लिए ये गाड़ी आपके लिए परफेक्ट रहेगी। तो ये वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Till then ride safe, stay safe, helmet हमेशा पहन के राइड करिए, मस्त रहिए, सेफ रहिए, बाय बाय।